बुढ़िया और श्री कृष्ण की भक्ती की कहानी तो आप लोगों ने सुने ही होगी सच्चे भक्ती कहानिया सुनकर हर किसी की दिल में भक्ती जाग जाती है ऐसी ही कृष्ण भक्ती की मिसाल उत्तरप्रदेश के आग्रा में देखने को मिले ताजनगरी आगरम में भगवान कृष्ण और भक्ती के बीच भक्ती के अनोखी मिसाल देखकर हर कोई चकित रह गया लेक सिंग ने बताए कि सुबा पाज बजे स्नान करते समय लड़ू गोपाल गिर गया और उनके हाथ में चोट लग गई मैंने उनके हाथ में खपच्ची बांधी और दर्द कमर हम लगाकर आट बजे तक उन्हें गोध में बिठा कर इंतिजार किया इसके बाद आट बजे ओपीडी खुलते ही मैं उन्हें लेकर जला स्पताल गया हूँ दरसा शहगंच के खेरिया मोडे स्थिर खास पूरा इलाखे के लेक से सुबा पूजर के समय लड़ू गोपाल को इसनान कराते वक्त प्रतिमा गिरने के बाद खुद खपच्ची से उनके हाथ पर कच्चा प्लास्टा चढ़ा कर जला स्पताल पहुंचा और लड़ू गोपाल को स्पताल में भरती कराने की जिद पर अड़ गया डोक्तरों के मना करने पर वो रोते रोते बेसुध हो गया उसकी हालत देखने के बाद खुद CMS ने रड़ू गोपाल का पच्चा बनाकर अपने हाथों से प्लास्टर कर पुजारी को सूपा उसके बाद भी भगवान को दर्दोने की बाद सोचकर पुजारी रोता हुआ उन्हें अपने साथ लेकर आ गया अपने में आ पर आया आने वान अपर नहीं आ रहे तो मातरे में ज़्याओ नहीं चाहिए रहे प्लाद से पहले हैं इसके बाद मैं तो पहुंच गया इसकी बाद मैं फिर द्वारा जट तर पूंच गया है अब क्या हुआ अब प्लेश्टर हो गए आप परचा बन जया था अब क्यों हो रहे हैं आप अब क्यों हो रहे हैं जानकारी के मुताबक थाना शागंज के खेरिया मौड स्तित हासबोरा शेतर में पत्वारी मंदिर में लेक सिंग पुजारी है तीस वर्ष पहले मंदरे में लड्डू गोपाल विराज मान किये गए थे लेक सिंग उनका बच्चों की तरह खयाल रखते हैं सर्दे कर्मे और बरसात हर तरह के मोसम के अनुसार भगवान लड्डू गोपाल के वस्तर भोजन का लेख पाल पूरा ध्यान रखते थे आसपास रहने वाले तमाम लोग भी लड्डू गोपाल के भक्त हैं